नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज हम आपको कॉटन से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। कॉटन उत्पादन में तेजी से बढ़ोतरी, उद्योग की उम्मीदों का आकार बड़ा। भारतीय कॉटन उत्पादन में एक नई ऊर्जा की बूंद आई है। नवंबर के शुरुआत में जारी अनुमान के अनुसार कॉटन उत्पादन में पाँच दशमलव तीन शून्य फीसदी की बढ़ोतरी हुई है, जिससे इस साल कुल तीन सौ नौ दशमलव सात शून्य लाख गांठ का उत्पादन होने की उम्मीद है। पिछले वर्ष के अनुमान में यह संख्या दो सौ चौरानवे दशमलव एक शून्य लाख गांठ थी। Cotton association of India CAI के अनुसार उत्तर भारत के राज्यों में कॉटन का उत्पादन छियालीस लाख गांठ का अनुमान है। इसमें पंजाब, हरियाणा और राजस्थान शामिल हैं। मध्य भारत के राज्यों में गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के जुड़वां तार एक सौ पचासी लाख गांठ का अनुमान है। दक्षिण भारत के राज्यों में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु में मिलाकर तिहत्तर लाख गांठ का उत्पादन होने की उम्मीद है। सीएआई के अनुसार वर्ष 2023 के शुरू में कॉटन का बकाया स्टॉक अट्ठाईस दशमलव नौ शून्य लाख गांठ था, जबकि उत्पादन की उम्मीद तीन सौ नौ दशमलव सात शून्य लाख गांठ है। इसके बावजूद करीब बीस दशमलव चार शून्य लाख गांठ का कॉटन आयात की जा सकती है। चालू सीजन में कुल तीन सौ सत्रह लाख गांठ का घरेलू खपत की उम्मीद है, जबकि बाईस लाख गांठ का निर्यात होने की उम्मीद है। कॉटन के निर्यात में भी वृद्धि हो रही है। चार लाख गांठ का निर्यात हो चुका है और उनतीस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक पंद्रह लाख गांठ का निर्यात हो गया है। कुल मिलाकर निर्यात के लिए करीब बाईस लाख गांठ का होने की उम्मीद है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अनुसार 2023 से 24 की फसल सीजन में देश में कुल तीन सौ तेईस दशमलव एक एक लाख गांठ का कॉटन उत्पादन होने की उम्मीद है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और NewsMarkets24 देखते रहे।